विश्वविद्यालय छपरा से जुड़े छात्रों के लिए है। इस वीडियो में मैं जयप्रकाश विश्वविद्यालय से जुड़ा अपडेट देने वाला हूँ, जैसे कि मार्कशीट कब से मिलेगा और स्नातकोत्तर और स्नातक में नामांकन कब से शुरू होगा। साथ ही पार्ट वन, टू और फाइनल ईयर के परीक्षा से जुड़े अपडेट भी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक बात बोलूँगा, यदि आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। जयप्रकाश विश्वविद्यालय छपरा ने स्नातकोत्तर फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर का अंक पत्र महाविद्यालयों और डिपार्टमेंट को भेज दिया है। वहाँ से छात्र उसे कॉलेज खुलने के बाद कलेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ पार्ट थ्री यानी सत्र 2015-18 और 16-19 से पास करने वाले छात्रों के लिए भी अच्छी खबर है, क्योंकि उनका भी मार्कशीट या तो कॉलेज को भेज दिया गया है या फिर 20 तारीख तक भेज दिया जाएगा। आप इसे कॉलेज में पता कर सकते हैं। हालाँकि मार्कशीट का वितरण कॉलेज खुलने के बाद ही होगा। इसके लिए आप अपने कॉलेज में कोई कांटेक्ट नंबर हो तो वहाँ से फ़ोन करके पता कर सकते हैं कि कब से मार्कशीट मिलना शुरू होगा। यहाँ पर ध्यान देने वाला बात एक और है कि जिनका भी रिजल्ट पेंडिंग था, यानी पार्ट वन और टू दोनों क्लियर था फिर भी रिजल्ट पेंडिंग था, उसके लिए ईमेल द्वारा एप्लीकेशन लिया गया था सुधार करने के लिए, उनका भी सुधार करके मार्कशीट भेज दिया गया है। वे भी अपने कॉलेज में पता कर सकते हैं। और अब चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। तो अगला खबर ये है कि एडमिशन के लिए सत्र 2020 23 और 18 20 यानी 20 23 स्नातक और 18 से 20 पीजी के नामांकन के लिए आज जयप्रकाश विश्वविद्यालय के गेट पर छात्रों ने प्रदर्शन किया। विद्यार्थी शोध संगठन के छात्रों ने स्नातक एवं स्नातकोत्तर में एडमिशन के लिए विश्वविद्यालय पर एडमिशन में देरी करने का आरोप लगाया है और कहा है कि कोविड 19 की आड़ में विश्वविद्यालय एडमिशन में देरी कर रहा है। उन्होंने विश्वविद्यालय को जल्द से जल्द एडमिशन शुरू करवाने के लिए कहा है। अगला अपडेट है कि पार्ट वन, टू और फाइनल ईयर की परीक्षाओं को लेकर छात्र काफ़ी असमंजस में हैं। उसी से जुड़ा ये अपडेट है कि आज सुप्रीम कोर्ट में जो फाइनल ईयर के परीक्षाओं के लिए सुनवाई होना था, दिन भर सुनवाई चला है, लेकिन अभी तक उसका कोई निर्णय नहीं आया है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया है।
आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट जब तक फैसला नहीं दे रहा है, इसीलिए बिहार में भी अभी कोई निर्णय नहीं हो पाया है कि पार्ट वन और टू के लिए एग्ज़ाम लिया जाएगा या फिर बिना एग्ज़ाम के भी अगर पास किया जाता है तो कैसे किया जाएगा। इसके संबंध में अभी तक कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है। हमें लगता है जब तक सुप्रीम कोर्ट का आदेश नहीं आ जाता है तब तक कुछ क्लियर नहीं कहा जा सकता है। फ़िलहाल मिलते हैं एक नए अपडेट।